हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब बिल्कुल और इसी से जुड़ी हुई एक बड़ी खबर ये भी कि योगी आदत्यनाथ जो हैं वो अयुध्या पहुचेंगे राम की पेड़ी पर तीन लाग दीप आज शाम जलाए जाएंगे देखाते लगातार दीपक रखे जा रहा है ये बच्चे हैं यहां पर दीपक रख रहे हैं और तीन लाख दीपक जलाने का यहां पर अनुमान है और यह इसी चुकि भूवी पूजन से पहले यह दिपोट्सो हो रहा है चुकि यह लिए बहुत बड़ा पल है करीब 500 साल बाद ऐसा लाया है कि यह द्या में राम का मंदिर भव्य मंदिर निर्माड होने जा रहा है यह बच्चे हैं लगातार दीपक लगा रहे हैं ठीक कर रहे हैं और यहां से लेकर इस घाट यह घाट का यह चोर से लेकर दूसरे चोर तक पूरे घाट को दीपों से सजाए गया है दीपक रखे गए हैं और यह अनुमान ही करीब 3 लाग से ज्यादा यहां पर दीपक रखे गए हैं जो अभी इन में तेल और बातियां लगाई जाएंगी और साम को करीब 6 बजे के आसपास इन्हें प्रजुलित किया जाएगा आप लोग आप लोग कि एक कितने दीपक लगा चुके दीपक यहां पर जलेंगे कुछ हैं एक लग पचीस जाएंगे लिए हैं यहां पर उसके बाद रोड पर लगेगा पूरा फिन लाग का लग वहां अईसे कुछ है तो यह अभी आप लोग दीपक लगा रहें तयारी कर रहे हैं और साम को प्रजुलित को कि आएगे प्राम को योगी जी आएंगे तो उसके मरलब जला जला जागे योगी आदितिना जब से चीफ मिनिश्टर बने उसके बाद हर साल यहाँ दीपोत्सो कारकरम करते रहे हैं और आज जब पांच कल यानी की भूमी पूजन होना है प्रधानमंत्री नरेंदवुदी खुद आ रहे हैं अध्या भूमी पूजन के लिए तो उससे पहले यह दुविपोत्सो कारकरम रखा गया है यह आप देख सकते हैं यह सर्यू घाट में राम की पैड़ी है बगल में सर्यू का घाट है और राम की पैड़ी पे पूरे घाट में आप दीपक सजाए गये हैं जिनमें अभी तेल और दीपक रखे जाएंगे और दीप जलाए जाएंगे और साम को जो नजारा होगा यहा करने वाले हैं केमिनमेन राजेश कुमार के साथ नीरज पांडे राम की पैड़ी अयोध्या तो पूरी तरीके से उच्छाफ का महौल और शुरुआत आज शाम के इस दीपोच सब से हो जाएगी प्रिश के दोरुआत आफ जाईएश कुमार राम केरिा वाले हैं के साथ method अर्बंशन राम की ताम आप जास में हो जाएगीba